एक सीकर ने पूछा है, narcissist की सामान्य बातों से भी इतनी नकारात्मकता और कष्ट कैसे पैदा हो जाता है कि उन्हें सामान्य तौर पर लेना कठिन हो जाता है। देखिए, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि narcissist की जो बातें होती हैं, वो जो वो सामान्य तौर पर बातें करता है वो सिर्फ सामान्य तौर पर ही नहीं होती हैं, उनका एक गहरा मतलब भी होता है, उनका एक डीपर मीनिंग होता है। तो आप जब डीपर मीनिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं तो आपको लगता है कि उसकी सामान्य बात है और उस सामान्य बात को आपको सामान्य तौर पर लेना चाहिए, लेकिन आप सामान्य बात को सामान्य तरीके से नहीं ले पा रहे हैं तो आपकी गलती है। लेकिन वास्तव में जो उसका डीपर मीनिंग है वो डीपर मीनिंग बहुत हर्ट करता है, वो जो गहरा मीनिंग है। डीपर मीनिंग को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे कि कोई व्यक्ति कुछ बात करता है लेकिन उस किस उद्देश्य से बात कर रहा है। देखिए, हमेशा ये देखिए कि दूसरा व्यक्ति क्या बोल रहा है ये महत्वपूर्ण नहीं है, दूसरा व्यक्ति किस उद्देश्य से बोल रहा है ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो narcissist किस उद्देश्य से बोल रहा है, जब आप इसके ऊपर विचार करते हैं तब उसकी बात के अंदर के गहरे मीनिंग को या छुपे हुए मीनिंग को आप समझ पाते हैं, छुपे हुए मतलब को समझ पाते हैं, डीपर मीनिंग को समझ पाते हैं। तो उस डीपर मीनिंग या छुपे हुए मीनिंग, डीपर कहना गलत होगा, छुपा हुआ कहना ज़्यादा सही है। छुपे हुए मीनिंग में हमेशा नकारात्मकता रहती है। जैसे मैं आपको छोटा सा उदाहरण दूं, जैसे मैं आपसे कहूं कि मेरे घर में 200 कमरे हैं, तो आप कहेंगे कि देखने से तो नहीं लगता कि इनके घर में 200 कमरे हैं, क्योंकि जिसके घर में 200 कमरे होते हैं उसको देखने से भी लग जाता है कि उसके घर में 200 कमरे हैं। लेकिन अगर मुझे देख के ये नहीं लग रहा है कि मेरे घर में 200 कमरे हैं, फिर भी मैं आपको ये कह रहा हूँ कि मेरे घर में 200 कमरे हैं, तो फिर उससे आपको एक शॉक महसूस होता है। शॉक इस बात का है कि आपका परसेप्शन मेरे बारे में कुछ था और मैं निकला कुछ और, तो यानी मैं जैसा हूँ वैसा दिखता नहीं हूँ, तो आपको एक शॉक महसूस हुआ। तो ये शॉक जो है ये छुपे हुए मीनिंग की वजह से है, उससे हमेशा नेगेटिविटी पैदा होती है। तो narcissist जो है वो ऐसे ही उसकी बात के अंदर का एक छुपा हुआ मीनिंग कुछ और होता है और उससे हमें हमेशा झटका लगता है और उस झटके से हमेशा नकारात्मकता पैदा होती है। फिलॉसफी में इस प्रकार जो स्पीच है उसको, स्पीच को जो किस उद्देश्य से व्यक्ति बोल रहा है उसको डीकंस्ट्रक्ट किया जाता है, उसके मीनिंग को निकालने को कहते हैं डीकंस्ट्रक्शन। तो डीकंस्ट्रक्ट करना यानी कि उसकी टोन को स्टडी करना, किस टोन से बोल रहा है, उसका कंटेंट क्या है। कंटेंट पीछे के अनुभवों से जुड़ी हुई बात कुछ है, मतलब पीछे से भी कोरिलेट कर रहा है वो छुपे हुए स्तर पर। और उसकी टोन क्या है, उसका चॉइस ऑफ वर्ड्स क्या है, किस प्रकार के शब्दों का चयन कर रहा है, और उसका कंटेंट क्या है, क्या किस प्रकार के मतलब को वो प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है छुपे स्तर पे। तो जब हम कंटेंट को और चॉइस ऑफ वर्ड्स को, किस प्रकार के वर्ड्स को चुन रहा है, और टोन को, किस टोन से बोल रहा है, इसको तीनों को हम ठीक से एनालाइज करते हैं, समझते हैं, तब हम ये समझ पाते हैं कि इसका डीपर मीनिंग क्या है। तो narcissist जो है वो डीपर मीनिंग का प्रयोग इसलिए करता है, छुपे हुए मीनिंग का प्रयोग इसलिए करता है ताकि वो जो भी बोल रहा है उसको एक हथियार की तरीके से आपके विरोध में यूज कर सके। देखिए, narcissist जो है वो कभी कम्युनिकेट नहीं करता है, क्योंकि कम्युनिकेट करने का मतलब होता है आपकी बात सुनना, आपकी बात के हिसाब से वो अपने अंदर कुछ चेंज करना, यानी उसमें एक फीडबैक होता है। देखिए, कम्युनिकेशन या संप्रेषण तभी हो पाएगा, बातचीत तो तभी हो पाएगी जब कुछ हम आपकी सुने, कुछ आप हमारी सुने, तो ही तो संप्रेषण हो पाएगा, फीडबैक हो पाएगा। narcissist के साथ ये चीज़ नहीं है। narcissist सिर्फ वही बोलता है, बाकी सब लोग सुनते हैं। इसे कहते हैं लेक्चर देना। तो narcissist कम्युनिकेट नहीं करता, वो लेक्चर देता है, संप्रेषण नहीं होता है, सिर्फ भाषण होता है उसका। तो ये भाषण जो भाषा वो का प्रयोग जो उसका है, वो भाषा का प्रयोग इसलिए है क्योंकि वो भाषा को हथियार की तरीके से आपके विरुद्ध में यूज करता है। तो हम थोड़ा सा ये समझेंगे कि कैसे वो इसको हथियार की तरीके से यूज कर पाता है। देखिए, सामान्य तौर पर वो आपको इम्प्रेस करने की कोशिश करता है। अगर आप एक अनजान व्यक्ति हैं तो आप भाषा का प्रयोग इस तरीके से करेगा कि उसका छुपा हुआ मतलब आपको इम्प्रेस करने का काम करे। तो इम्प्रेस कैसे होंगे? इम्प्रेस करने के कुछ तरीके हैं। जैसे अगर किसी घटना के बारे में मैं बता रहा हूं तो उसमें वेटेज को मैं चेंज कर दूं, कुछ जो कम इंपॉर्टेंट घटना थी उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट बताऊं, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट घटना है उसको कम इंपॉर्टेंट करके बताऊं, या जो कम इंपॉर्टेंट, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसे कम इंपॉर्टेंट कर दूं, जो कम इंपॉर्टेंट है उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कर दूं। तो इस तरीके से मैंने वेटेज चेंज कर दिया घटनाओं का, ताकि उससे एक आपको इम्प्रेस कर सकूं। या फिर मैं जो हूँ कुछ कहाँ ऐसी बात बताऊं जिसमें कुछ चीज़ें झूठ मिला दूं, तो झूठ मिलाने से उसमें एक आकर्षण पैदा हो जाता है, तो आप उससे इम्प्रेस हो सकते हैं। या फिर मैं ऐसा कर दूं कि झूठ और सच को आपस में मिक्स करके इस तरीके से एक फॉल्स नैरेटिव आपके सामने या झूठी बात किसी तरीके से, मतलब सच और झूठ को ऐसा मिक्स कर दूं कि आधी बात सच हो आधी बात झूठ हो, इस तरीके से आपके सामने प्रेजेंट करूं, तो आप जो है उससे इम्प्रेस हो जाएंगे। तो narcissist जो है बात को इस तरीके से बोलता है ताकि वो लोगों को फंसा सके, इम्प्रेस कर सके।
इसे कहते हैं इंप्रेशन मैनेजमेंट। तो स्पीच में इंप्रेशन मैनेजमेंट करता है। जैसे आप देखते हैं एडवर्टीजमेंट आता है, तो एडवर्टीजमेंट में जो प्रोडक्ट दिखाया जाता है उस प्रोडक्ट को काफ़ी बढ़ा चढ़ा करके बताया जाता है। तो प्रोडक्ट वास्तव में थोड़ी वैसा होता है, लेकिन बढ़ा चढ़ा करके बताया जाता है। क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट को जो है उससे आपको इम्प्रेस करना है बहुत कम समय में। तो जब आप इम्प्रेस हो जाएंगे तभी तो आप, हो सकता है आप ध्यान ना दे रहे हो, लेकिन आपका सबलिमिनल लेवल पर आपके दिमाग में ये बात आ जाती है कि ऐसा कुछ ऐड में हमने देखा था, तो दुकान में आप जाएंगे तो आप तुरंत खरीद लेंगे उस प्रोडक्ट को, क्योंकि आप उसका ऐड देख चुके हैं ना। तो उसी तरीके से इम्प्रेशंस का प्रयोग वो करता है अपनी बात में, ताकि आप जो है उसकी बात किसी भी बाद में किसी भी फॉल्स नैरेटिव को, उसके किसी भी झूठे कथानक को आप बाई कर सकें। तो ये तो इम्प्रेस करने के लिए अपनी स्पीच का प्रयोग करता है, भाषा का प्रयोग करता है। दूसरे तौर पर वो अपने आप को, चूंकि वो अपने आप को बहुत ही भव्य और अपने आप को बहुत ही ग्रैंडियोस और यूनिक या अद्वितीय समझता है, तो अपनी भाषा का प्रयोग इसलिए भी करता है वो कि वो अपने आप को अद्वितीय दिखा सके। जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बेवजह के शब्दों का प्रयोग करते हैं बात करते वक्त, बेवजह के फ्रेजेस का इस्तेमाल करते हैं, बेवजह के ईडियम्स का इस्तेमाल करते हैं, बोलते वक्त बेवजह की फ्लुएंसी दिखाने की कोशिश करते हैं, छोटी छोटी बातों को बहुत ज़्यादा शब्दों में कहते हैं। तो वो एक्चुअली आपको अपने आप को दिखाने की कोशिश करते हैं कि वो आपसे अलग हैं, वो बहुत ही भव्य हैं, उनका भाषा के ऊपर बड़ा कमांड है। मतलब ये तो भाषा के संदर्भ में मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो ये कम्युनिकेशन के माध्यम से अपने आप को ग्रैंडियोस दिखाना, यूनिक दिखाना, ये एक तरीका हो सकता है। या आपका जैसे कोई अचीवमेंट है तो आपके अचीवमेंट को हमेशा आपके सामने इस तरीके से प्रेजेंट करना जैसे कि वो कोई बहुत ज़्यादा अच्छा अचीवमेंट नहीं है, ज़्यादा बड़ा अचीवमेंट नहीं है। तो आपके अचीवमेंट को जब कम कर देंगे, आप नीचा कर देंगे, तो ऑब्वियसली वो ऊपर दिखाई देंगे। तो ये है अपने आप को ग्रैंडियोस दिखाने की कोशिश करना। या अपना कोई छोटा अचीवमेंट भी है तो उस छोटे अचीवमेंट को काफ़ी बढ़ा चढ़ा करके दिखाना ताकि अपने आप को भव्य और अपने आप को ग्रैंडियोस प्रूव कर सके। तो अपनी ग्रैंडियोसिटी को अपहोल्ड करने के लिए narcissist अपनी जो स्पीच है उसके अंदर छुपे हुए मीनिंग को यूज करता है हमेशा। टोन को चेंज कर देगा, कंटेंट को चेंज कर देगा, कंटेंट को इस तरीके से पास्ट में जो शेयर्ड एक्सपीरियंस है उसे जोड़ देगा, ताकि अपने आप को भव्य दिखा सके। तो इस तरीके से वो कुछ चेंजेस करता है स्पीच में, के टोन में चेंज कर देगा, कंटेंट में चेंज कर देगा, चॉइस ऑफ वर्ड्स में, शब्दों के चुनाव में बदलाव ले आएगा। तो इस तरीके से वो अपने आप को ग्रैंडियोस दिखाने की कोशिश करता है। narcissist जो है तब तो अपनी स्पीच को और भी ज़्यादा एक वेपन की तरीके से या हथियार के तरीके से प्रयोग करता है जब वो आपको पनिश करने के लिए अपनी भाषा का प्रयोग करता है, और सारी नकारात्मकता आपको पनिश करने के लिए ही होती है। तो पनिश करने की दृष्टि से ज़्यादा नकारात्मकता पैदा होती है। तो कैसे वो आपको पनिश कर सकता है? जैसे मान लीजिए कि narcissist ये बात बोले कि अरे भाई आपकी तो कभी कोई गलती होती ही नहीं है। तो सरफेस लेवल पे तो ऐसा लग रहा है जैसे कि आपकी कोई गलती नहीं है, आप एक बिना गलती करने वाले एक अच्छे सेन और एक बुद्धिमान व्यक्ति हैं। लेकिन डीपर मीनिंग अगर देखा जाए तो टोन इस तरीके की है, चॉइस ऑफ वर्ड्स इस तरीके के हैं और कंटेंट इस तरीके का है पीछे के अनुभवों से जुड़ा हुआ कि वो एक्चुअली एक व्यंग है जो ये दिखाता है कि आप तो कभी अपनी गलती मानते ही नहीं हैं। तो इस तरीके से वो अपनी स्पीच के माध्यम से आपको पनिश करता है। सरफेस पे उसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं रहता, लेकिन जो छुपा हुआ मीनिंग है उस छुपे हुए मीनिंग के थ्रू आपको पनिश करता है। और जब आप उस छुपे हुए मीनिंग को पकड़ते हैं तो तुरंत आप जो है नेगेटिविटी का शिकार हो जाते हैं, नकारात्मकता का शिकार हो जाते हैं। या मान लीजिए कि narcissist कहता है कि आप तो भाई हमेशा जहां पर भी आपको बुलाया जाता है सही समय पर पहुंच जाते हैं। तो सुनने में ये लगता है कि ये भाई बहुत ही सरल और अच्छी बात है, आपकी किसी क्वालिटी के बारे में बात हो रही है, लेकिन उसका जो छुपा हुआ मीनिंग ये है कि आप आश्चर्यचकित हो गए कि भाई ऐसी बात ये क्यों बोल रहा है कि मैं हमेशा सही समय पर पहुंच जाता हूं, तो क्या मैं कहीं सही मौके पर नहीं पहुंच सका? तो उसका जो चॉइस ऑफ वर्ड है, यानी उसका जो व्यंग करने का तरीका है वो इस तरीके का है, टोन है इस तरीके की जो कि ये दिखाती है कि आप तो अक्सर जिस जगह बुलाया जाता है वहां पे पहले प्रॉमिस करते हैं लेकिन पहुंच नहीं पाते, लेकिन आपको कुछ ऐसा याद नहीं है कि आपने कभी ऐसा प्रॉमिस किया और आप ना पहुंच पाए हो। तो आप अपनी जो सैनिटी है या अपनी बुद्धिमत्ता है उसी के ऊपर प्रश्न उठाने लग जाते हैं कि क्या ऐसा भी हुआ है मेरे साथ कि मैंने प्रॉमिस किया हो और उसके बाद मैं पहुंच ना पाया हूं। तो इस तरीके से narcissist जो है आपकी रियलिटी को ही इस तरीके से मैनिपुलेट करता है कि आपको उस मैनिपुलेशन से आप अपनी ही सैनिटी के ऊपर, अपनी ही बुद्धिमत्ता के ऊपर प्रश्न उठाने लग जाएं। इसी को तो कहते हैं गैसलाइटिंग। तो अपनी स्पीच के ही माध्यम से वो अपने आप को गैसलाइट करता है, आपको मतलब गैसलाइट करने का काम करता है। तो वो इस तरीके से मैनिपुलेशन स्पीच के थ्रू कर सकता है। इनफैक्ट सारी manipulative techniques का इस्तेमाल वो स्पीच के ही थ्रू करता है। अब आप देखिए, ब्लेम शिफ्टिंग का काम करता है। देखिए कुछ लोग होते हैं जो कि हमारे शास्त्रों में भी ये बात बताई गई है कि अगर हमारे जीवन में कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन आती है तो उस स्ट्रेसफुल सिचुएशन से हमें अपने अंदर मॉडिफिकेशन ले आना चाहिए, अपने अंदर चेंज लाना चाहिए, इससे हमारी शक्ति बढ़ती है। इसे कहते हैं ऑटोप्लास्टिक एडाप्टेशन या ऑटोप्लास्टिक डिफेंस। तो हमारे अंदर जब कोई हम बाहर स्ट्रेस इन्वायरमेंट में कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन होती है उसके अनुसार जब हम अपने अंदर चेंज लाते हैं तो इसे कहते हैं ऑटोप्लास्टिक डिफेंस। लेकिन और narcissist ऑटोप्लास्टिक डिफेंस या ऑटोप्लास्टिक एडाप्टेशन में बिलीव नहीं करता। वो किस चीज़ में बिलीव करता है? वो अपने एनवायरनमेंट को दोषी ठहराता है, अपने अंदर कोई चेंज नहीं करता है वो, क्योंकि उसे वो ऐसा मानता है कि उसके अंदर तो किसी तरीके की कोई कमी है ही नहीं, तो वो अपने अंदर कोई कमी नहीं लाता है। वो बाहर दूसरे को ब्लेम करता है, दूसरे को डीवैल्यू करता है, अपने एनवायरनमेंट में गलती निकालता है। तो इसे कहते हैं एलोप्लास्टिक डिफेंस या एलोप्लास्टिक एडाप्टेशन। तो वो दूसरे के अंदर कमी निकालता है, आपके अंदर कमी निकालेगा। तो narcissist आपकी स्पीच में, अपनी स्पीच के थ्रू आपके अंदर कमी निकालता है, और इस तरीके से ब्लेम, जो उसकी स्पीच है, जो उसकी भाषा है, वो इसका प्रयोग इस प्रकार करता है कि आपके अंदर, आपके ऊपर ब्लेम शिफ्ट कर देगा, अपने अंदर अपनी गलती का ब्लेम आपके ऊपर लगा देगा। तो इस प्रकार narcissist जो है अपना प्रयोग करता है भाषा का इस तरीके से, ताकि आपको मैनिपुलेट किया जा सके, आपको पनिश किया जा सके। और मजे की बात यह है इसमें कि आप ही सिर्फ उसकी ये छुपा हुआ मीनिंग समझ पाएंगे, बाकी कोई छुपा हुआ मीनिंग नहीं समझ पाएगा, क्योंकि उस छुपा हुआ मीनिंग को पकड़ने के लिए पीछे की लाइफ का, मतलब पीछे जो समय गुजारा है आपने, उसके जो पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं वो उसको आपस में शेयर होना जरूरी है। यानी कुछ पास्ट होना चाहिए जिसको उसने आपके साथ शेयर किया हो, तो उसी पास्ट के एक्सपीरियंसेस का रेफरेंस दे करके छुपा हुआ मीनिंग क्रिएट करता है वो, उसी का हवाला दे करके छुपा हुआ मीनिंग क्रिएट करता है। तो वो उसी जब उस तरीके से पास्ट के एक्सपीरियंस को, आपके साथ गुजारे हुए पल को का हवाला दे करके छुपे हुए मीनिंग को क्रिएट करता है, तो वो छुपा हुआ मीनिंग आपको हिट करता है, लेकिन दूसरे लोगों को हिट नहीं करता। दूसरे लोग तो समझते हैं कि सामान्य बात हो रही है, लेकिन आप उसके डीपर मीनिंग को पकड़ पाते हैं। तो इस तरीके से narcissist जो है वो आपको पनिश करने की कोशिश करता है। और जैसा कि मैंने अपने कई वीडियोस में पहले भी बताया कि narcissist जो है अपने जिस व्यक्ति से साथ भी संबंध रखता है उसमें उस व्यक्ति के गुणों को, उस व्यक्ति की वास्तविकता को ध्यान में नहीं रखता, बल्कि उसकी एक मेंटल इमेज अपने दिमाग में बना लेता है। उस मेंटल इमेज के माध्यम से वो उस व्यक्ति को देखता है। मेंटल इमेज पहले बनाता है, मेंटल इमेज बनाने के बाद उस मेंटल इमेज के अंदर कुछ गुण डालता है, उन गुणों को परफेक्ट गुण डालता है जिसको कि वो अपने ग्रैंडियोस सेल्फ के मुताबिक सूटेबल हो, फेवरेबल गुण हो, वो उसके अंदर डालता है, और फिर उसको उसके ऊपर, उस जिस व्यक्ति से संबंध रखता है उसके ऊपर सुपर इम्पोज कर देता है या अध्यारोपित कर देता है। और उसके बाद वो उसको वैसा ही देखता है जैसे उसने अपने दिमाग में मेंटल इमेज बनाई है। इस मेंटल इमेज को हम कह सकते हैं तो इसे हम कहते हैं, साइकोलॉजी में इसे हम कहते हैं इंट्रोजेक्ट। तो इंट्रोजेक्ट के माध्यम से वो दूसरे को देखता है, यानी जो मेंटल इमेज उसने बनाई है उसके माध्यम से दूसरे व्यक्ति को देखने का काम करता है वो। अब अगर मान लीजिए वो दूसरा व्यक्ति जिससे कि वो संबंध रखता है उस मेंटल इमेज या इंट्रोजेक्ट के हिसाब से नहीं है, तो narcissist को उसको पनिश करना पड़ेगा ताकि वो मेंटल इमेज के हिसाब से हो सके। तो ये सबसे दुखद पहलू है कि narcissist अपनी मेंटल इमेज के हिसाब से दूसरे व्यक्ति को पनिश करता है कि वो उसके हिसाब से क्यों नहीं, क्योंकि अगर मेंटल इमेज के हिसाब से वो व्यक्ति नहीं होगा तो narcissist को नार्सिसिस्टिक सप्लाई नहीं मिल पाएगी। वो नार्सिसिस्टिक सप्लाई तभी पा पाएगा जब वो व्यक्ति उसकी मेंटल इमेज के हिसाब से चलता हो और मेंटल इमेज और उस व्यक्ति के वास्तविक गुणों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, कोई विरोध ना हो। तो उसे पनिश करता है। पनिश करने के लिए व्यंग्यात्मक भाषा का प्रयोग करता है जिसमें छुपा हुआ मीनिंग हमेशा रहता है और उसी से एक threat पैदा होता है और व्यक्ति इन्हीं सब चीज़ों से डर के narcissist के सामने हमेशा झुका हुआ रहता है। तो ये तो भाषा के छुपे हुए मीनिंग से रिलेटेड कुछ बातें मैंने आपको बताई कि वो कैसे उसको हथियार के तरीके से प्रयोग करता है अपनी ग्रैंडियोसिटी को, भव्यता को अपहोल्ड करने के लिए, अपनी यूनिकनेस को अपहोल्ड करने के लिए। और आप अगर उसकी यूनिकनेस से एग्री नहीं हैं तो फिर आपको पनिश करने के लिए manipulative techniques का प्रयोग करने के लिए आपके ऊपर इसी भाषा के छुपे हुए मीनिंग का प्रयोग करता है और नए विक्टिम्स को फांसने के लिए इंप्रेशन मैनेजमेंट का भी काम इसी भाषा की वजह तरीके से वो करता है, भाषा की मदद से ही करता है। आप क्या करें इससे बचने के लिए? सबसे अच्छा तरीका ये है, आज ये एक टेक्निक सीख लीजिए। narcissist की भाषा का जो छुपा हुआ पहलू है उसको आप इग्नोर कर दीजिए। अगर आप उसे इग्नोर कर सकते हैं तो आप narcissist के 100% मैनिपुलेशन से बच सकते हैं। बस वो छुपा हुआ जो मीनिंग है उसे इग्नोर करना सीख लीजिए। छुपा हुआ जो मीनिंग है उसके प्रति इमोशनली रिएक्टिव होना बंद कर दीजिए। जो जैसे ही आप इमोशनली रिएक्टिव होना बंद कर देंगे तो मैनिपुलेटिव टेक्निक आपको नहीं वो चल पाएगा। narcissist मान लीजिए आपको धमकी देने आया, क्योंकि आप उसके इंट्रोजेक्ट्स के हिसाब से नहीं है, उसके मेंटल इमेज के हिसाब से जो उसने आपके बारे में मेंटल इमेज बनाए रखी है उसके हिसाब से आपका बिहेवियर नहीं है, आप थोड़ा डेविएट कर रहे हैं, तो आपको threat देने आया। लेकिन वो threat आपको डायरेक्ट नहीं देगा, वो कोई शब्द आपके सामने प्रयोग करेगा लेकिन उसके हिडन मीनिंग में threat होगा। लेकिन आप अगर उसके द्वारा बोले गए सिर्फ शब्द के ऊपर ही विचार करें, हिडन मीनिंग के ऊपर विचार ना करें, छुपे हुए मीनिंग के ऊपर विचार ना करें, तो कोई मैनिपुलेशन नहीं है, कोई मैनिपुलेशन फिर नहीं है। तो हिडन मीनिंग को इग्नोर करना सीखिए narcissist के, तो ज़्यादातर उसके मैनिपुलेशन को आप इग्नोर कर पाएंगे। वास्तव में अगर देखिए तो gray rocking कोई और चीज़ नहीं है। gray rocking का मतलब ही यही है कि narcissist के जो भी शब्दों का प्रयोग या भाषा का प्रयोग, कम्युनिकेशन का प्रयोग आपके साथ कर रहा है, उसके अंदर जो छुपा हुआ मीनिंग है उसके प्रति कोई इमोशनल रिस्पॉन्स ना दें।
अगर इमोशनल रिस्पॉन्स नहीं देते हैं तो इसका मतलब आप फिर gray rocking कर पा रहे हैं। उसके ऊपर आप सिर्फ जो सरफेस लेवल पे जो बात हो रही है, ओवर्ट जो कम्युनिकेशन का एस्पेक्ट है उसके ऊपर ध्यान दें, जो covert एस्पेक्ट है उसके ऊपर ध्यान ना दें, जो सतही तौर पे जो वो बोल रहा है उसके ऊपर ध्यान दें, जो किस उद्देश्य से बोल रहा है उसके ऊपर ध्यान ना दें। और शायद इसीलिए जो दुनिया के बड़े साइकोलॉजिस्ट्स हैं और जो बड़े थेरेपिस्ट्स हैं वो सब यही बात कहते हैं कि narcissist से डायरेक्टली बात ना करिए, इंटरमीडियरीज के थ्रू बात कीजिए। इंटरमीडियरीज का मतलब क्या है? इंटरमीडियरीज का मतलब ये है कि narcissist से आप डायरेक्ट बात मत कीजिए, किसी व्यक्ति के थ्रू बात कीजिए, किसी रिश्तेदार के थ्रू बात कीजिए, वकील के थ्रू बात कीजिए, कैसी भी अगर मान लीजिए कोई लॉ वाली सिचुएशन है इत्यादि। क्यों ऐसा कहते हैं? क्योंकि इंटरमीडियरी जो है उसकी एक क्वालिटी होगी कि वो हिडन मीनिंग को नहीं समझ पाएगा। क्यों हिडन मीनिंग को नहीं समझ पाएगा narcissist की? क्योंकि उसने पास्ट में कोई एक्सपीरियंस narcissist के साथ शेयर नहीं किया है। तो इसलिए narcissist की मैनिपुलेशन टेक्निक का असर इंटरमीडियरी के ऊपर नहीं होगा, लेकिन आपके ऊपर होगा, क्योंकि आप उसकी भाषा का हिडन मीनिंग समझ पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपके साथ शेयर्ड एक्सपीरियंस है उसका पास्ट में। तो अगर मान लीजिए आप उसके हिडन मीनिंग के प्रति इमोशनली रिएक्टिव नहीं है, जाप करते हैं मान लीजिए आप, और आप उसको इग्नोर कर देते हैं, सिर्फ सरफेस मीनिंग की तरफ ध्यान देते हैं, तो फिर आपको किसी इंटरमीडिएरी की जरूरत नहीं है, आप ही हैंडल कर सकते हैं, क्योंकि आप के ऊपर उसकी बात का कोई असर ही नहीं होगा, क्योंकि आप डीपर मीनिंग की तरफ ध्यान देते ही नहीं है। तो ये है कुछ कम्युनिकेशन से रिलेटेड टेक्निक जिनको हम सीख सकते हैं और इस तरीके से narcissist की बातों के डीपर मीनिंग से जो या छुपे हुए मीनिंग से, covert मीनिंग से जो नकारात्मकता पैदा होती है उससे बच सकते हैं, क्योंकि उसका ये दोहरे लेवल पे बात करने का जो तरीका है ये उसके पर्सनैलिटी डिसऑर्डर की वजह से है। आप उसको क्यों पर्सनली लेते हैं, इसलिए आप उसको इग्नोर करना सीखिए। ये सबसे ज़्यादा बेहतर तरीका है उसकी स्पीच को हैंडल करने का।